तो दोस्तों, Legends League Cricket 2022 का सीजन भी शुरू हो चुका है और सीजन के पहले मुकाबले में यूसुफ पठान और इरफान पठान ने जिस तरह का आक्रामक अंदाज दिखाया है, उसे देखकर तो ये भी माना जा रहा है कि अगर इन दोनों भाइयों को एक बार फिर भारतीय टीम में मौका मिले तो ये दोनों आईसीसी T20 वर्ल्ड कप भी भारत को जिता सकते हैं। आपको बता दें कि वर्ल्ड जायंट्स की टीम ने पहले बल्लेबाजी करते हुए केविन ओब्रायन के बावन रनों की अर्धशतकीय पारी के दम पर कुल 170 रनों का स्कोर खड़ा किया। जवाब में भारतीय टीम की तरफ से बतौर सलामी बल्लेबाज आए वीरेंद्र सहवाग और पार्थिव पटेल से तेज तर्रार पारी की उम्मीद थी। हालांकि वीरेंद्र सहवाग कुल पांच गेंदों का सामना करने के बाद मात्र चार रन बनाकर आउट हो गए, जबकि पार्थिव पटेल कुल तेरह गेंदों का सामना करते हुए अठारह रन बनाकर चलते बने। Team India की तरफ से तन्मय श्रीवास्तव चौवन रन बनाए, जबकि मोहम्मद कैफ ग्यारह रन बनाकर चलते बने। आखिरी में भारतीय टीम की जीत मुश्किल लग रही थी, लेकिन भारतीय टीम की तरफ से बल्लेबाजी करने आए पठान बंधु यूसुफ पठान और इरफान पठान ने आते ही वर्ल्ड जायंट्स के गेंदबाजों के परखच्चे उड़ा दिए। यूसुफ पठान के आक्रामक बल्लेबाजी का अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि पांच चौके और दो शानदार छक्के की मदद से मात्र 35 गेंद पर 50 रन जड़ दिए, जबकि इरफान पठान आखिरी में आए और भारत की जीत काफी मुश्किल लग रही थी, लेकिन आखिरी ओवर में एक के बाद एक तीन शानदार छक्के जड़कर इरफान पठान ने साबित कर दिया है कि आज भी वह दुनिया के सबसे बेहतरीन ऑलराउंडर बल्लेबाजों में से एक हैं। तो दोस्तों, पठान बंधुओं के बारे में आपकी क्या राय है? क्या इन्हें Team India में आईसीसी T20 वर्ल्ड कप 2022 के लिए एक बार फिर मौका मिलना चाहिए या फिर नहीं? कमेंट्स करके अपनी राय हमें जरूर बताएं।